बीजेपी सरकार विपक्षी नेताओं के उपर वो आज हामला कर रहे हैं डरा रहे हैं और डरा के अपनी बात मनवा रहे हैं आप तो उसको किसी ना किसी केस में डालते हो डालने के बाद अगर वो आदमी आपके पार्टी में जॉइन होता है वो क्लीन हो जाता है इतनी क्यात्रा के माध्यम से अभी मैं कहा सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक चंता के मूल सवालों जैसे महंगाई, बेरोजगारी, किसानों के मुद्दे, मजदूरों की बुरी हालत, अमीर गरीब की बड़ती खाई और जातिगत जनगरना आदी पर जनजागरन करने का भी यह मोखा है, और हम सबसे यह बात करेंगे, देखो आज देश में दुसरी चीज भी है, यह तो हमारे कारिक्रम के साथ साथ आपको दूसरा भी बोलूँगा, खुले आम, बीजेपी सरकार, इडी को, सीबियाई को, इंकम टैस्ट डिपार्टमेंट को, और दूसरे चोटे मोटे एजेंसीज को भी, विपक्षी नेताओं के उपर, और उनके रिलेटिवस के उपर, चोटे मोटे लोग जो पाटी के होते हैं, उनके रिलेटिवस के उपर, वो आज हामला कर रहे हैं डरा रहे हैं और डरा के अपनी बात मन्वा रहे हैं और ये एक बहुत ताजब है कि एक आदमी को आप कलंकित कहिते हो ये ठीक नहीं है किसी को कॉंग्रेस वाले को पकड़ लिए कहां कहीं टीमसी वालों को पकड़ लिए किसी टीडीपी वालों को पकड़ लिए किसी आप आदमी किसी को भी पकड़ लो आप तो उसको किसी ना किसी केस में डालते हो डालने के बाद अगर वो आदमी आपके पार्टी में जॉइन होता है वो क्लीन हो जाता है इतनी बड़ी ड्राइकलीन फैक्टरी शाह साब के पास है हमारे पास कलंकित उनके पास जाते ही वाइट प्यूर वाइट बन जाते हैं ये कैसा होता है यह नाही की बात करते हैं आप एक जो बात करते हैं कि हम बहुत क्या कहेंगे हम बहुत सुच है निश्कलंक है यह बात करते हैं अगर यह क्यों कर रहे zasad कहा अगर आपको दो-चारी मेले कम गिरे उनको उठालेके जाते हो केस डालते हो फिर वो सरकार क्लीन हो जाती है अईसी अगर हुकुमत चली ऐसा ही देश चला है तो क्या होगा कि जो जनता से चुनके आते हैं आप उनको खरीद परोस्त करके डरा धमका के अगर शामिल कर लेते हैं तो क्या अच्छी बात है यह तो इसलिए अब हम लोकों को यह बताने भी जा रहे हैं और जो एंजी ओस है जर्नलिस्ट है किसान है छोटे मोटे विपारी है दलित है और पिछडे हुए वर्क के लोग है और इंटिलेक्शुल से है और जो ट्राइबल सेक्शन यह सब लोग जुड़ जाते हैं रास्ते में और मिलते हैं एक एक पॉइंट पे हमारी जो स्पीच होगी जो बात होगी वहाँ भी हम बताएंगे और लोगों के तकलीब भी सुनेंगे क्योंकि सिर्फ हमारी बात कहिने के लिए नहीं दूसरों की बात सुनने के लिए भी यह प्लाइटवार्म यूज किया जाएगा यात्रा के दौरान राहुल जी समाज के विबिन वर्गाउं से विबिन छेत्रों के लोकों को संगटनों से वो बात करेंगे उनकी बात समझेंगे और उसको सॉलूशन क्या होगा नेक्स्ट इसके लिए हमको बहुत बड़ा फाइदा होगा और कॉंग्रेस केडर इसे सफल बनाने के लिए पूरा जोर लगाएगा हमने इंडिया के टुबंदन के निताओं और सातियों और विबिन राजों में कांग्रेस पार्टी से संबंदित मित्र दलों सिविल सोसाइटी के भारत जोड़ों या यात्रा में शामील होने के लिए आमंत्रीत किया है Mostly वो भी जोईन हो जाएंगे और जिद जिद जगे वो उनकी भेट होगी वहाँ पर भी बातचीत करेंगे फिर अब मैं आप सबको आमंत्रीत करता हूँ कि इसमें सबी लोग जुड़ जाएं कि इसमें सबीज़ जाएंगे झाल झाल झाल